बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉवल है Devil and Angel, तहरीर है Zonia Saleh की। episode 3। तुम एक बार भी इसको अपनी तरफ राग़िब नहीं कर पाई। आंटी वो मेरी तरफ देखता भी नहीं है। आज तो इसने मुझे अपने वेला से धक्के देकर निकाला। सब नौकरों के सामने इतना बेइज्जती की इसने मेरी। मुसलसल रोने से सुर्ख हुए नाक को मज़ीद रगड़ती वो हिचकियों से बोली, अरे अब बस भी करो डार्लिंग, देखो तो क्या हालत बना ली तुमने अपनी। देखो तुम कोशिश करना, वो ज़रूर तुम्हारी तरफ मुतवज्जा होगा। पुचकारते हुए बोली, क्या सच में वो मेरी तरफ मुतवज्जा देगा ना? हाँ ना, इतनी खूबसूरत लड़की को कोई क्यों धुतकारेगा, देखना वो ज़रूर मुतवज्जा होगा। बस तुम हार मत मानना और मेरी बहू बनोगी तो सिर्फ तुम ही बनोगी। ऐमन इसकी इनकी बात सुनती शर्म से सर झुका गई। ड्रामा है ये लड़की भी, शर्मा तो देखो कैसे रही है, जीना हराम कर रखा है मेरा तो। दिल में कड़कर बड़बड़ाती चेहरे पर मसनूई तासरात लाती मुस्कुराई थी। आइस इस लड़की का पता चला। अपने ऑफिस में बैठा आंखें मूंदे सिगरेट का गहरा कश लेता बोला, जी बॉस कोशिश जारी है। यहाँ के तकरीबन सभी सोसाइटीज़ में चेक कर चुका हूँ मगर पता नहीं चल सका। कोशिश नहीं आइस, कोशिश नहीं, किसी भी तरह पता करो इस लड़की का, मुझे हर हाल में चाहिए वो। दो टोक अंदाज में बोलता वो आंखें खोल कर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। पहली बार कोई लड़की इसे नज़रअंदाज कर गई थी, कोई आम बात न थी। अब तक हर नज़र का मरकज़ बना रहने वाला अपना इग्नोर किया जाना कैसे जाने देता। जी बॉस जैसा आप कहें। तुम जा सकते हो अब और कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे अब। कोई मतलब कोई भी नहीं। समझ तो गए ना? जी समझ गया बॉस। आइस किसी रोबोट की मानिंद जवाब देता वहाँ से चला गया। बहुत जल्द ढूंढ लूँगा मैं तुम्हें। साबका हालत में आता वो सोचों में इससे मुखातब हुआ था। अब न जाने किस मोड़ पर और किस तरह वो इसे मिलने वाली थी। इसके इरादों से अनजान मिनसा जो दोबारा इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। कैसी हो गुलाबो? फ़िरोज़ा जो कपड़े धोकर इन्हें तार पर फैला रही थी, इस मकरूह और भद्दी आवाज़ पर वहीं साकित हुई। हड़बड़ा कर जल्दी से अपने दुपट्टे की तलाश में नज़रें घुमाई तो वो कहीं नहीं था। याद आने पर कि वो नीचे ही रख आई थी, अब पछता रही थी। कमीज़ सारी भीग कर जिस्म से चिपक चुकी थी। अरे आज तो क़यामत ढा रही हो जान। वो आंखों में हवस लिए इसके सामने आया। शर्म करें कुछ मामू, ये कैसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं आप। तार पर से गीला दुपट्टा उतार कर खुद पर लपेटती वो नागवारी से बोली। अरे खबरदार जो मुझे मामू कहा, नहीं लगता मैं तुम्हारा मामू। बहुत जल्द तुझे बीवी बनाऊंगा। बहुत नखरा दिखाया तो ज़्यादा तो कुछ नहीं होगा, बस इस घर की छत से भी जाएगी। खबासत भरे अंदाज में बोला। हवस भरी नज़रें इसका मुकम्मल जायज़ा ले रही थी। आपको शर्म आनी चाहिए, आपकी बेटी की उम्र की हूँ, क्यों मेरे पीछे पड़ गए हैं। खुदारा मुझ यतीम पर रहम करें। वो आंसू भरी आंखों से बेबसी की दास्तान बनी बोली। वो बेशर्मी से हंसता इसके करीब आया। वो पीछे को सरक गई। तो क्या हुआ, मोहब्बत में उम्र कौन देखता है मेरी जान। इसकी वाहियात बातें फ़िरोज़ा की बर्दाश्त से बाहर हुई तो वो भागती वहाँ से निकलती चली गई। अपने कमरे में आते ही वो बुरी तरह रो दी। हम यतीमों के साथ ही ऐसा क्यों होता है? मेरे माँ बाप ने ही तो सब ने अपनी प्रॉपर्टी समझ रखा है, जिसका दिल करे वो जी में आए करेगा। दिल दर्द से फटने लगा था। रोज़ रोज़ की अजियत से तंग आ चुकी थी वो।
अम्मा अब क्या होगा? ज़ीना तो मेरी बात सुनने को तैयार नहीं है। ना तो तुझे किस मोए ने कहा था अभी से ज़िद लगा पड़ गई ठंड अब आया बड़ा अलग घर में रहने वाला। रुखसाना बेगम जले दिल से इसे लानत मलामत कर रही थी जिसकी बेवकूफ़ी की वजह से हाथ आई बड़ी असामी निकल गई थी। एक तू एक बार फिर से कोशिश कर तो सही। तुझे क्या लगता है अम्मा मैंने नहीं की होगी कोशिश? अरे उसके पाँव तक मैं पड़ गया था मगर मैम नहीं मानी, बड़ी ढीठ निकली। ये अमीर बाप की बिगड़ी हुई लड़कियाँ ऐसे ही होती हैं अम्मा, वो झंझोड़ते हुए बोला। तो अब मैं बरादरी में क्या जवाब दूंगी? मैं तो बड़े ताव से तेरी शादी का ढिंढोरा पीट चुकी हूँ और तू और भाई को किस फ़ख्र से बताया था कि अमीर घर की बहू आ रही है। अब तो पता नहीं वो मिनसा का रिश्ता भी देंगे या नहीं। अब क्या कहूँगी मैं सबसे? क्यों नहीं देंगे वो रिश्ता? भूल गई मामू का कितना दिल था मिनसा मिनसा की शादी मुझसे हो ना तूने तूने कौन सा उनका दिल रख लिया? दो कर जवाब दिया था तूने, भूल गया क्या? तो क्या हुआ बोल देना मामू के बुढ़ापे की लाज रख ली। बस बेफिक्र रह तू, जा और जाकर बोल तैयारी करे, शादी तो होगी मेरी और अपने वक्त पर, बाद में देखी जाएगी। वो अटल लहजे में बोलता हुक्म सादर करते अपने कमरे में जा चुका था। वो दांत पीस कर इसे लान तान करती अपनी चादर ओढ़े घर से निकल गई। कुछ भी था अब इज्जत भी तो कायम रखनी थी। ये औरत इस वक्त रोती इन्हें जहर से भी बुरी लग रही थी लेकिन कुछ कह नहीं सकती थी। नाज बेगम बेजारी से इनका ववेला सुन रही थी। इन कमबख्त लोगों ने कहीं का नहीं छोड़ा, हमें सारे शहर में बदनाम करके रख दिया है। वो अपना सीना पीटती हुई बोली। अदाकारी करने की भरपूर कोशिश कर रही थी वो। लेकिन आपा हुआ क्या है? कुछ पता तो चले आखिर क्यों इन लोगों ने ये रिश्ता तोड़ दिया, वो भी शादी से एक दिन पहले। क्या वजह थी? कोई तो वजह होगी ना? अरे क्या वजह हुई थी, बस शादी से एक दिन पहले फ़ोन कर दिया हमारी बेटी ये शादी नहीं करना चाहती और बस फ़ोन खटाक से बंद, ना कोई वजह बताई। वो सर पकड़े मसनूई आंसू बहाती बोली। इतने इंतज़ाम किए थे, इतना पैसा लगा था, सब बर्बाद हो गया। अब तो सब ही बातें करते हैं। वो दो हत्थड़ अपनी टांगों पर मारते हुए बोली। इनके बैन करने से नाज बेगम का रहा सहा सुकून बर्बाद हो रहा था। इनको खौफ महसूस होने लगा था। इन्हें मिनसा के हवाले से बहुत बुरे ख्यालात आने लगे। खैर अब भी देर नहीं हुई, मैं भी अपने बेटे की शादी करूँगी और वो भी इसी हफ्ते के अंदर। वो फैसला कुन अंदाज़ में बोली। नाज बेगम की रंगत सफ़ेद पड़ गई खौफ से। लेकिन आपा शादी के लिए लड़की भी तो चाहिए ना। लो अरे घर लड़की अपने घर में मौजूद तो है तो सही। मिनसा तो फ़िक्र किस बात की? वो हाथ झुलाते हुए लापरवाही से बोली। इनकी बात सुनकर वह दंग रह गई। लेकिन आपा मिनसा तो। क्या मिनसा? क्या तुम्हें कोई एतराज़ है इस पर? वो संजीदगी से वौंद करती नज़रों से बोली। नहीं आपा ऐसी बात नहीं है, मैं बस अपनी बेटी से कुछ पहले पूछना चाहती थी। इसकी पढ़ाई भी अभी मुकम्मल नहीं हुई। वो थूक निगलते ज़ब्त से बोली। मिनसा से क्यों पूछना? अच्छी बेटियां हमेशा अपने वालिदैन के फ़ैसलों पर सर झुकाती हैं और पढ़ाई की भी तुमने खूब कही, मज़ीद पढ़कर क्या करना है उसे? भई अब मुझसे काम नहीं होता, आगे जाकर इसे ही पूरे घर की ज़िम्मेदारी संभालनी है। वो तकिए से टेक लगाकर बेनियाज़ी से बोली। नाज बेगम का सांस लेना दुश्वार हो गया इनकी बात सुनकर। किचन में खड़ी इनकी सारी गुफ्तगू सुनती मिनसा का हाल भी नाज बेगम से कम न था। ईशा की नमाज के बाद मस्जिद से निकलते मामूल के मुताबिक वो हाथों में तस्बीह लिए ज़ेरे लब कुछ पढ़ते सर झुकाए चल रहे थे। गली में लोग ना होने के बराबर थे। घर के पास पहुंचते चाबी से दरवाज़ा खोलते वो अंदर दाखिल हो गए। सामने ही अरूसा बेगम बरामदे की छत तले सफ़ेद चादर से हिजाब की जाय नमाज पर बैठी तस्बीह करने में मसरूफ़ थी। इनको देखते हुए धीरे से मुस्कुरा दिया। रुख किचन की जानिब था। चाय बनाकर दो कप लिए इनके पास आकर बैठे। वो बंद आंखों से भी इनकी मौजूदगी महसूस करती मुस्कुरा दी। रुख फेर कर इनकी तरफ देखा। क्या बात है आज इतनी करम नवाजी? हाँ हमने सोचा चलो आज बेगम को अपने हाथ की चाय पिलाते, क्या याद करेंगी किस सखी से पाला पड़ा था। वो चाय का सिप लेते सर धन कर बोले।
वो इनकी बात सुनकर हंस दी। फिर कुछ याद आने पर वो फिर उदासी से सर झुका गई। क्या बात है बेगम, अचानक से क्या हुआ, परेशान क्यों हो गई? वो तशवीश का इजहार करते बोले। सैफ़ी आज नाज़ आपा आई थी, बहुत रो रही थी। शाद भाई भी यहाँ नहीं है और अगर होंगे तो भी तो कोई फ़ायदा नहीं। इनकी ननद के बेटे का रिश्ता टूट गया शादी से एक दिन पहले, और अब वो मिनसा से अपने बेटे की शादी करना चाहती हैं। आपको मालूम तो है इनका बेटा बुरी सोहबत का मालिक है। पहले तो किसी अमीर घराने की ख्वाहिश में इनका ध्यान मिनसा से हट गया, लेकिन अब वो बुरी तरह फंस चुकी हैं और शाद भाई तो वैसे ही अपनी बहन की सुनते हैं। लहजे में बहन के लिए परेशानी साफ वाज़ेह थी। ओह, तो नाज़ आपा क्या चाहती हैं, कुछ बताया नहीं उन्होंने? इनकी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा, क्या करें वो, अभी तो मिनसा की पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हुई और इस पर यह जुल्म। वो सियासत से बोली। काश मेरा कोई बेटा होता तो मैं अपने दिल की बात बोलती। वो फ़िक्रा भी मुकम्मल नहीं की थी दुख से। इनकी बात सुनते वो लब सख्ती से भेजते हुए देखे गए, फिर खुद पर काबू पाते गहरा सांस भरकर तसल्ली से बोले, तुम फ़िक्र नहीं करो, मैं कुछ सोचता हूँ, इंशाअल्लाह जल्द ही कोई हल निकल आएगा। अच्छा सोचे, वो तसल्ली देते हुए बोले। वो महज़ सर हिलाकर रह गई। मैं तो हर किसी को मुफ्त की नौकरानी मिली हुई हूँ, जिसको जब काम याद आता है भगा देता है, फ़िरोज़ा वो करना, फ़िरोज़ा ये ला दे। अजीब ज़िंदगी है मेरी भी, लगता है नहीं कि मुझ गरीब को भी कोई सुख नसीब होगा। खुद से बड़बड़ाते वो मामी की मंझली बेटी का दुपट्टा रंग करवाने आई थी और इन सब का इस पर ही बस चलता था, कोई पूछने वाला जो नहीं था। इसके पीछे गली का मोड़ मुड़ते ही किसी से ज़बरदस्त तसादम हुआ होने पर वो बिलबिला कर रह गई। एक तो वैसे ही मेरी ज़िंदगी मुश्किल पड़ी हुई है और अब ये आते जाते मुझ बेचारी को गली की घंटी की तरह जिसका दिल करता है बजा देता है। ज़मीन पर सर पकड़े बैठे वो गुस्से में बोली तो आइस जो अचानक इसके सामने आ जाने पर इससे टकरा कर आगे बढ़ने लगा था। इसकी लान तरानी सुनता इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ जो बड़ी सी काली चादर लिए ज़मीन को अपनी मलकियत समझती आराम से बैठी थी। लड़की अगर तुम्हारा हो गया हो तो यहाँ से निकलती चलो, वो सर्द लहजे में बोला। मुकाबल किसी मर्द की आवाज़ सुनती फिरोज़ा दांत पीसते उठी। ओए तुम्हें तमीज़ नहीं है, लड़कियों से कैसे बात की जाती है? वो इस बुलडोज़र टाइप रेसलर जैसे देखते खौफनाक शख्स को देखती घूर कर बोली और इसे देख कर भी वो डरी नहीं थी। लड़की ज़ुबान संभाल कर बात करो, नहीं तो बहुत पछताएगी। वो बगैर कोई तास्सुर दिए सर्द लहजे में बोलता आगे बढ़ गया। वो दांत पीसती इसके पीछे लपकी, इसकी हिम्मत कैसे हुई, गलती भी खुद की और सुना भी मुझे दिया, इसको तो मैं बताऊँ। वो जो बड़बड़ाती इसके पीछे ही आ रही थी, अल्फाज इसके मुंह में ही रह गए। इसके हाथ में पिस्टल को देखकर जो, जो वो निकाल कर इसे चेक करता इसके सामने आ खड़ा हुआ। शायद तुम मुझसे कुछ कह रही थी? तनबिया निगाहों से देखता इससे बोला। नहीं, नहीं तो मैं, मैं, मैं क्या बोल रही थी, कुछ भी तो नहीं। वो शायद मैं गलत साइड पर आ गई हूँ, मैं, मैं चल बस चलती हूँ। इससे बोलती वो फ़ौरन वहाँ से उल्टे कदमों भागी और पहली बार न चाहते हुए भी आए इसके लब इस लड़की की हालत पर मुस्कुराहट में डले थे। भाई साहब कुछ बात बनी, मैं अपनी बेटी की शादी जल्द करना चाहती हूँ, इसकी उम्र है अब शादी की, मैं चाहती हूँ वक्त से पहले अपने घर की हो जाए तो मुझे भी कुछ सुकून आए, नहीं तो सारी सूरत हाल आपके सामने ही है। इसकी फुफ्फो अपने बेटे से इसकी शादी करना चाहती हैं, जो हर कोई जानता है बुरी से बुरी सोहबत का मालिक है और मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि इससे मेरी बेटी की शादी हो। मैं क्या करूँ भाई साहब, कहीं इन लोगों के दबाव में आकर मैं अपनी बेटी की ज़िंदगी ना बर्बाद कर बैठूँ। और शाद भी अपनी बहन की बात नहीं टालेगा, मैं अच्छे से जानती हूँ इन्हें। वो तो पहले भी चाहते थे कि मिनसा की शादी वहाँ ही और मुझे भी कोई एतराज़ ना होता, वो अगर वो अच्छा इंसान होता, लेकिन इसकी शोहरत बिल्कुल अच्छी नहीं है। वो रोते हुए बोली, मैं अपनी बेटी को सारी उम्र के लिए जहन्नम में नहीं धकेल सकती। दुपट्टे से नम आंखें पोंछती वो दिल गिरफ्तगी से बोली, अरे क्या हो गया आपा, हौसला करें, मैं कोशिश कर रहा हूँ। मिनसा मेरी भी बेटी है, मुझे बहुत अजीज़ है, आप फ़िक्र नहीं करें।
जल्द ही कोई हल निकाल कर बताता हूँ। मेरी नज़र में एक लड़का अच्छे ख़ानदान का है, जल्द ही बात करता हूँ मैं, आप फ़िक्र ना करें। वो इन्हें हौसला देते हुए बोले। आपका बहुत बड़ा एहसान होगा मुझ पर भाई साहब। कैसी बातें कर रही हैं आपा, भाई भी बोलती हैं और एहसान की बात भी कर रही हैं। वो खफगी से बोले। आपा सैफ़ी ने कहा है ना, वो देख लेंगे, तो बस आप फ़िक्र नहीं करें, सब ठीक होगा। अरूसा बेगम इन्हें अपने साथ लगाते तसल्ली आमेज़ लहजे में बोली तो वो महज़ सर हिलाकर रह गई। क्या मतलब है तुम्हारा अम्मा कि तुम मेरे रिश्ते के लिए हाँ करने लगी हो जो आज कल आया है मेरे लिए तुम्हें वो करियाने स्टोर का मुंशी ही मिला था क्या? ज़रीना शौक से निकलती चीख कर बोली तो फ़िरोज़ा को जाने क्यों इसके भड़कने पर हंसी आई, वो जो काबू कर गई। वो पास ही बैठी सब्ज़ी बना रही थी। तेरे लिए किसी शहज़ादे का रिश्ता आने से रहा और मेरी बात सुन ज़रा, क्या मतलब है तेरा कि करियाने स्टोर का मुंशी, तू तू कौन सा कहीं की लैंड लॉर्ड है? जितनी तेरी उम्र बढ़ती जा रही है ना, मैं सिर्फ इन अमीरों के ख्वाब देखते, अब तो मुंशी का रिश्ता भी आ गया, बड़ी बात है। और सुन, मुझे अभी बाकी दोनों की शादी भी करनी है। सारा दिन बैठी मुफ्त की रोटियां तोड़ती है, कभी काम को भी हाथ लगा लिया कर। अच्छी खासी झाड़ पिराते हुए बाहर निकल गई। ज़रीना गुस्से से पैर पटकती अपने कमरे में चली गई। इनका कुछ नहीं हो सकता। फ़िरोज़ा तासुब से सर हिला कर रह गई। मुआजिज़े होते और ज़रूर होते हैं और इनका होना लोगों को यकीन, ईमान और इनके सब्र पर मुनहसिर है। अपने हाथों में पकड़ी तस्वीर को देखते जाने इन्हें कितने लम्हे बीत गए थे। आंखें नम थी। तस्वीर में मौजूद इस वजूद के चेहरे पर हाथ फेरते वो ज़ब्त की इंतहा पर थे। वो ज़ब्त जो इन्होंने कभी अपनी बीवी के सामने भी ज़ाहिर नहीं होने दिया। मेरी अब तक की ज़िंदगी का कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरा कि तुम मुझे याद ना आए हो। तुम्हारी कमी कोई पूरी नहीं कर सकता प्रिंस, कोई नहीं। हर गुजरता लम्हा मुझे मेरी मौत की तरफ धकेल रहा है और इस हर लम्हे में मेरी ये ख्वाहिश ज़ोर पकड़ती जा रही है कि अब तो तुम एक बार ही सही मुझे मिल जाओ ताकि इस बेसुकून दिल को मरने से पहले कुछ तो करार आए। दूसरी तरफ बेड पर सोई अरूसा बेगम की आंख से एक आंसू निकलता तकिए में जज़्ब हो गया। दोनों ही एक दूसरे से जान कर भी अनजाने बने हुए थे। इंसान बहुत खुदगर्ज़ है, अपने मफाद के लिए किसी भी हद तक गिरने को तैयार रहता है। इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लोगों के एहसासात जज़्बात से। इसके सामने ये सब कोई मायने नहीं रखते। तब इसके ज़हन में सिर्फ एक चीज़ हावी होती है और वो है मैं, और जहाँ ये मैं आ जाए बाकी सब पस मंज़र चला जाता है। ड्राइंग रूम में इस वक्त गहरी खामोशी छाई हुई थी। वहीं एक छः साला बच्चा ड्राइंग रूम के दरवाजे से लगा सहमा हुआ था। इसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें लगातार रोने से सूज चुकी थी। चेहरा सुर्खी लिए हुए था। नज़रें अपने बाप पर जमी थी जो इस वक्त दुख तकलीफ से अपने सामने बेनियाज बनी बेरहम औरत को देख रहा था जो इस वक्त खुदगर्जी की इंतहा पर थी। मुझसे मोहब्बत का इजहार करते वक्त, शादी करते वक्त तुम्हें मेरा मज़हब, मेरा काफिर होना नहीं दिखा जो अब यूँ इस वक्त मेरे बुरे हालात में तुम्हें नज़र आने लगा। निकली ना तुम भी उन गोल्ड डिगर औरतों की तरह। वो गुस्से दुख की मिली जुली कैफियत से बोला। मुझ पर इल्ज़ाम लगाने से बेहतर है तुम अपने मसाइल का हल सोचो। सड़क पर आ गए हो, कौन रहना चाहेगा तुम्हारे साथ। लहजा तल्खी लिए हुए था। मुझे कल तक डिवोर्स चाहिए, मेरा बेटा भी मेरे साथ जाएगा। तुम जैसा कंगाल इसकी अच्छे से परवरिश नहीं कर सकता। वो मेरा भी बेटा है, मत भूलो। तुम ये जो करना है, जितनी कोशिश करनी है कर लो, लेकिन जाएगा तो वो मेरे साथ ही, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। तंज़न अंदाज में बोलती हुई ड्राइंग रूम से निकल गई। पापा मुझे आपके साथ जाना है, मम्मा के साथ नहीं जाना। वो छः साल बच्चा रोते हुए इस शख्स की टांगों से लिपट गया तो वो शिद्दत गम से आंखें मीच गया। हिम्मत करते घुटनों के बल इसके सामने बैठा। मेरा बेटा बहुत ब्रेव है, है ना? लेकिन बाबा मैं आपके साथ रहूँगा। मम्मा मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करती। तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हें खुद से अलग नहीं होने दूंगा। कहते इसे खुद में बेच लिया जैसे अभी कहीं खो जाने का डर हो। फिर एक नज़र इस तरफ डाली जहाँ से वो निकल कर गई थी। इसे इस वक्त एक माँ बिल्कुल नहीं लग रही थी और ना इसे अपने बच्चे का एहसास था। इसे इस वक्त सिर्फ अपनी परवाह थी।
सैफ़ी कब तक आप वापस आएंगे? मैं जल्द आने की कोशिश करूँगा। फिर मस्जिद में बच्चे भी आने वाले होंगे। बस सब ठीक हो जहाँ मैं जा रहा हूँ। दुआ करें वहाँ बात बन जाए। वैसे तो इस आदमी ने पूरी तरह यकीन दिलाया है, मगर मैं खुद इस लड़के से मिलकर फ़ैसला करना चाहता हूँ। अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह, वो दिल महसूस कर बोली। बेगम मायूस मत हों। मैं चलता हूँ, जल्दी लौटने की कोशिश करूँगा तो वो सर हिलाकर रह गई। सैफ साहब अपनी बाइक लिए वहाँ से निकल गए। आखिर इसमें कमी ही क्या है? पढ़ी लिखी है, खूबसूरत है, अमीर भी है और तो और हमारे ख़ानदान की है, फिर इनकार की वजह? देखो बेटा, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारा भला ही चाहूँगी, वो मुतलज्जी लहजे में बोली। ज़रूरी तो नहीं जो आपका सो कॉल्ड शौहर चाहेगा वही होगा, जो वो सुकून से बोला, यूँ जैसे तूफ़ान के आने से पहले की खामोशी हो। क्या मतलब है तुम्हारा? वो तुम्हारे भी बाप हैं। दोबारा इस शख्स को मेरा बाप मत कहिएगा, नहीं तो एक सेकंड नहीं लगेगा मुझे आपको बेवा करने में, अंदाज़ वॉर्न करने वाला था। मिसिज़ बख्तियार इसकी बात सुनकर वहीं साकत हो गई। मुझे वो छः साल ज़हीर समझना छोड़ दें। वो तब आपका मोहताज था, लेकिन अब अब नहीं। मैं सिर्फ वही करूँगा जो मेरा दिल चाहेगा। और शादी की भी आपने खूब कही। शादी मुझे करनी है तो लड़की भी मेरी पसंद की होनी चाहिए ना मॉम? तो लड़की मैं पसंद कर चुका हूँ। हाँ, जब करूँगा तो आपको ज़रूर बुलाऊँगा। तो अब आप जा यहाँ से जा सकती हैं। हाथ से इशारा दरवाजे की तरफ करता वो गोया इनको इनकी औकात बता रहा था। और आज इतने साल गुजरने के बाद इन्हें वाकई लगा था कि वो अपना बेटा तो तभी खो चुकी थी जब इसको इसके बाप से अलग किया था। वो शल कदमों से चलती इसके ऑफिस से निकली। वो तमस्खुर से इनको देखता सर झटक के रह गया। साहब माफ़ कर दें प्लीज़, आखिरी बार, सिर्फ आखिरी बार, आइंदा ऐसा नहीं होगा, मुझसे गलती हो गई, वो हाथ जोड़ते हुए गिड़गिड़ाया। लगातार टॉर्चर से इस शख्स की हालत बहुत बुरी हो चुकी थी। पूरा जिस्म खून में लथपथ था। वो बमुश्किल सांस लेता गिड़गिड़ाया था, जब अगली बार बार मैं तुम्हें मौका ही नहीं दूंगा तो दोबारा ऐसी गलती होगी ही नहीं। क्यों सही कह रहा हूँ ना? आइस इसे ले जाओ, आगे तुम्हें पता है क्या करना है। रुमाल से खून से सने हाथ साफ करते हुए बेनियाजी से बोला। आइस इसका ऑर्डर मिलते ही इस शख्स को घसीटते हुए वहाँ से ले गया। इसे जाने कब से ये लोग धोखा देना बंद करेंगे। मेरे मेरे इतनी बार वॉर्न करने पर भी नहीं सुनते ये लोग, फिर भी तो सज़ा देनी बनती है ना, वो खुद से बोलते हुए बेसमेंट से निकलता अपने कमरे में आया। सख्त सर्दी में ठंडे पानी से शावर लेता वो बाथरूम से बाहर निकला तो एमल को बॉल ड्रेस में अपने बेड पर पाया। इसको अपने घर फिर से और वो भी अपने कमरे में देख इसका Devil मूड फिर से ऑन हुआ था। हाथों की मुट्ठियाँ भेजने से इसके मजबूत मर्दाना बाजुओं की रगें उभर आई थी। वो गहरे सांस लेता आंखें बंद कर गया। ज़ब्त से दोबारा आंखें खोली तो वो ज़ब्त से सुर्ख पड़ चुकी थी। सपाट नजरें इस पर जमाए वो धीमी चाल चलता इसकी तरफ आया, जो इसकी सर्द नजरें खुद पर जमी देख लर्ज़ गई थी। सारी हिम्मत हवा होने लगी थी। एमल पूरे कॉन्फिडेंस के साथ इसके बेड पर बैठी इसी का इंतज़ार कर रही थी। डर से इसकी रीढ़ की हड्डी में सुनसुनाहट सनसनी दौड़ गई। टाइगर में, में, मेरी बात एकदम चुप। इसकी बात काटता सरगोशी के अंदाज में बोला, शायद तुम्हें मेरी एक बार की बात समझ नहीं आई जो ढीठ बनी आज फिर से चली आई, मगर कोई बात नहीं, मैं इस बार तुम्हें मायूस नहीं करूँगा। चलो आज अच्छे से समझाता हूँ, वो शैतानी मुस्कुराहट लिए बोला और साथ ही से घसीटने के अंदाज में खींचते हुए नीचे लाया। टाइगर तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? वो खौफजदा होती बोली। जवाब में वो कुछ नहीं बोला।
इसलिए वो नेक्सी के नीचे बने बेसमेंट में आया। वहाँ लंबाई के रुख एक गली निकलती थी जिसके आखिर पर कई कमरे थे। कमरे में दाखिल होते ही इसको अंदर धकेलते दरवाज़ा बाहर से बंद करते अपने पैंट की पॉकेट्स में हाथ डालता इत्मीनान से वापस मुड़ गया। कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था और ना ही कोई खिड़की थी। बिल्कुल किसी कैद खाने की तरह वो खौफ से चिल्लाती भाग कर दरवाजे के पास आई। काफ़ी देर दरवाज़ा पीटते वो थक कर वहीं दरवाजे से टेक लगाकर बैठ गई। इसे अब शिद्दत से एहसास होने लगा था कि टाइगर जैसा दिखता है वैसा ही है नहीं, बल्कि इससे कहीं ज़्यादा खतरनाक है। जो बातें इसने इसके बारे में सुन रखी थी अब वो इसे हकीकत मालूम हो रही थी। अब इसके साथ आगे क्या होना था ये सोचकर ही इसकी जान आधी हो रही थी। एकदम से इश्क और मोहब्बत का भूत सर से उतरा था और वो अब इसे अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र थी। वो अभी मरना नहीं चाहती थी। प्लीज़ हेल्प मी, दरवाज़ा खोलो, कोई है? बदले में खामोशी सुनने को मिली, जैसे वो किसी गहरी कब्र में उतर आई हो। खौफ से इसका चेहरा सफ़ेद पड़ चुका था। डैड प्लीज़ हेल्प मी, ये इस बुड्ढी ने कहाँ फंसा दिया मुझे? वो अपना सर पकड़े चलाते हुए बोली, साइको कहीं का, ए दरवाज़ा खोलो नहीं तो अच्छा नहीं होगा, मेरा बाप तुम्हें छोड़ेगा नहीं। लेकिन सुनने वाला तो वहाँ से कब का जा चुका था।